तो और अब बात कर लेते हैं कृषि कानून से जुड़े आंदोलन से जुड़ी खबर का। Punjab में किसानों का कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन अभी भी जारी है। इस बीच अब सीएम Punjab के जो मुख्यमंत्री हैं कैप्टन Amarinder Singh ने प्रदर्शनकारियों से मोबाइल टावर को नुकसान न पहुंचाने की अपील की है। इससे पहले भी प्रदर्शनकारियों ने एक सौ छिहत्तर सिग्नल्स ट्रांसमिटिंग साइट्स को नुकसान पहुंचाया था, जिसके बाद मुख्यमंत्री को शांति बनाए रखने की अपील करनी पड़ी। सूत्रों के मुताबिक किसानों ने अब 1400 मोबाइल टावर को नुकसान पहुंचाया है। तो Punjab के मुख्यमंत्री द्वारा जो प्रदर्शनकारी किसान हैं, जो आंदोलन कर रहे हैं तीन कृषि कानूनों को लेकर, केंद्र सरकार द्वारा बनाए इस कानून का लगातार जो किसान हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं। दिल्ली की सीमा पर किसान बैठे हुए हैं और इसका कोई हल अभी निकलकर सामने नहीं आया। वहीं Punjab के मुख्यमंत्री जो हैं, किसानों द्वारा जो प्रदर्शनकारी किसान हैं उनके द्वारा मोबाइल टावर को नुकसान पहुंचाया गया था, उसे नुकसान न पहुंचाने की ये मुख्यमंत्री द्वारा एक बार गुहार लगाई गई है इन किसानों से कि जो आंदोलन है वो शांतिपूर्ण ढंग से करें, न कि जो राज्य की जो वस्तुएं हैं, राज्य की उसे संपत्ति को कोई नुकसान पहुंचाए। जिस तरीके से हमने आपको बताया कि एक सौ छिहत्तर सिग्नल ट्रांसमिटिंग साइट्स को किसानों द्वारा जो प्रदर्शन कर रहे हैं प्रदर्शनकारी, उनके द्वारा नुकसान पहुंचाया गया था। इसी को लेकर Punjab के मुख्यमंत्री कैप्टन Amarinder Singh द्वारा एक अपील की गई है, गुहार लगाई गई है किसानों से कि इस तरीके की जो कार्रवाई है, इस तरीके की जो वारदात है, उसको किसान अंजाम ना दें। आपको ये भी बताते चलें कि किसानों का जो आंदोलन है वो कई दिनों से लगातार जारी है, लेकिन इसका कोई हल अभी तक निकल कर सामने नहीं आया है। और Punjab में जिस तरीके से किसानों से Punjab के मुख्यमंत्री ने अपील की है, गुहार लगाई है, उस पर और ज़्यादा जानकारी ले लेते हैं। हमारे सहयोगी गुरप्रीत इस वक्त हमारे साथ जुड़े। जी गुरप्रीत, अब Punjab के सीएम ने किसानों से ये अपील की है कि इस तरीके की जो कार्रवाई है, इस तरीके का जो कार्य है वो ना करें।
जी बिल्कुल, हम देख रहे हैं कि आ, दो आ, तीन महीने से लगातार ये farmer protest चल रहा है और फार्मर पहले यहाँ रेल रोको आंदोलन में थे, उसके बाद किसान नेशनल कैपिटल पे चले गए, उसके बाद जब सरकार में बातचीत करने के बाद सरकार किसानों को लग रहा है कि हमारा जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं हो रहा, तो वो लगातार किसी न किसी तरह से प्रेशर बना रहे हैं। कभी वो टोल प्लाजा बंद कर रहे हैं, कभी वो रिलायंस के जितने भी पेट्रोल पंप है वो उनको बंद करके उनके आगे बैठते हैं। और अब ये जो towers है उनको डैमेज किया जा रहा है, कहीं ना कहीं जो गांव में लगे हुए towers है उनको डैमेज किया जा रहा है। और ये भी पता चला है कि अराउंड वन फिफ्टी towers है जो वो डैमेज किए जाते हैं। तो उसके बाद जो Punjab के Chief Minister हैं वो अपील कर रहे हैं कि ऐसे नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ बातचीत के लिए किसानों को बुलाया जा रहा है।
जी गुरप्रीत, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।